क्योंकि मान को चलो यार दिक्कत होगी ना फिर कभी, इसीलिए तो ये ऐसे हो गया। तो स्वागत है दोस्तों आपका एक और शानदार वीडियो में। तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा अपने इस ठेले के बारे में। तो फाइनली दोस्तों मैंने ठेला बनवा लिया है और वो रहा मेरा पुराना वाला ठेला। तो मैंने ये ठेला कितने का बना, कैसे बना, वो सब इस वीडियो में आज की बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है भाई। और सबसे बेस्ट फीचर इसका ये देखो। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो चलिए मैं आपको अपना ठेला दिखा देता हूँ। फाइनली ये देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर ठेला बना हुआ है। और ये जो फ्रेम मैंने अभी लगवाया है, देखो इन फ्रेम की सबसे खास बात ये है कि इसको आप ऐसे कर सकते हैं। मान लो कभी आपका चक्का पंचर हो गया ना, तो इसको ऐसे करके निकालना पड़ेगा ना। मैं चाहता ना तो इसको परमानेंट यहाँ पे वेल्डिंग करवा के लगवा सकता था, बट यही एक दिक्कत थी जिस चक्कर में मैंने इसको ऐसे करवा लिया, क्योंकि मान को चलो यार दिक्कत होगी ना फिर कभी, इसीलिए तो ये ऐसे हो गया। और इधर भी एक लगवाया है, और ये दोनों ही मेरे को तेईस सौ रुपये के पड़ गए। ये रहा एक, ये ऐसे लगवा लिया। और मैं किलो का भाव बताऊँ आपको तो एक दुकान में मैं गया हुआ था, मेरे को तीन सौ बीस रुपये किलो पड़ा यहाँ पे। और एक दुकान दूसरी दुकान में बता रहे थे साढ़े तीन सौ रुपये किलो, बट उस दुकान में देर हो रही थी, मैंने दूसरी दुकान में पता किया तो जल्दी भी बन गया फाइनली और देर भी नहीं हुई। और यहाँ पे जो मैंने रेक बनवाई है ना, वो डेढ़ फुट के आसपास की बनवाई है। और ठेले की चौड़ाई बताऊँ तो चार फुट चौड़ा है और छः फुट लंबा है। और मान लो मैं इधर भी रेक बनवा देता ऐसे करके, तो इधर का ना पूरी जगह कैप्चर हो जाती। यहाँ से मान लो मैं यहाँ से बनवा दूँ और इस तरफ से इस तरफ तक, तो थोड़ा सा अच्छा दिखता नहीं, इसलिए मैंने उसी तरह बनवाई। और मान लो मैं थाली वगैरह रखता हूँ अपने टिक्की वगैरह, कुछ सामान वगैरह, panipuri वगैरह, तो इसमें रखने से ना, इसको लगवाने से मतलब इस तरफ गिरेगा नहीं सामान, ये एक अच्छी बात हुई। लेकिन एक चीज़ है भाई, मेरे को जल्दीबाजी में ये लगवाना पड़ा, ए सी पी बोर्ड बोलते हैं इसको। और इस तरफ भी तो यहाँ पे नाम लिख जाएगा, यहाँ पे चाहे तो नाम लिखवा सकते हैं या फिर फ़ोटो चाट और panipuri की हो सकता है। और इस तरफ panipuri wale bhaiya, तीन खांचे हैं तीनों में। और यहाँ पे रहेगा एक यूट्यूब का लोगो, यहाँ पे यूट्यूब का लोगो रहेगा। इस तरफ भी ऐसा ही कुछ जो मन करे। लेकिन ये जो है ना ए सी पी बोर्ड, ये थोड़ा सा कमज़ोर रहता है। देखो अगर ऐसे कर दूंगा, टाइट ज़्यादा पकड़ दूंगा तो ये टूट जाएगा। लेकिन तत्काल में ना मेरे को ये चादर नहीं मिल रही थी, ये ये चार पाँच साल से मैं रखा हूँ, हालांकि हल्का सा छेदा इसमें हो गया है। तो ये रहा मेरा पुराना वाला ठेला, और काउंटर तो मैं पहले वाला यूज़ करूँगा। तो आपको मैं ठेले की चौड़ाई दिखाऊँ तो ये देखिए छियालीस इंच है, इस तरफ से आप लोग देख सकते हैं, और छः फुट पूरा पूरा चौड़ा है। लेकिन ये ना थोड़ा सा बड़ा था, मेरा चार फुट से भी बड़ा था, इसलिए मैंने इसको हल्का सा छोटा करवा लिया। और इसकी ऊंचाई सबसे मेन बात है, मतलब ये ज़्यादा ऊंचा नहीं होना चाहिए। ये है मान लो ये तिरालीस है, और मैं नीचे तक बताऊँ ना तो नीचे तक भी मान लो छियालीस सैंतालीस है। तो ये भी, ये जो चौड़ाई है ना ठेले की, मान लो ये तो ये जो चौड़ाई है ना ठेले की और ये ऊंचाई है जो, ये समझ लो बराबर है लगभग। और इसका भी, और ये जो कमानी है मैं इसके बारे में बताऊँ तो ये देखिए, इसे मैंने सिल्वर में पेंट कर दिया क्योंकि ये भी पूरा सिल्वर का था इसीलिए। अभी देखो कितना चमक रहा है, पूरा फेस वगैरह मोबाइल वगैरह सब दिख रहा है इसमें। लेकिन धीरे धीरे भाई चमक इसकी गायब हो जाएगी। और ये चक्के, एक चक्के पड़ता है तकरीबन ये आपको ग्यारह सौ रुपये का पड़ा यहाँ पे। पेंट वगैरह कर दिया मैंने, लेकिन दो चक्कों में नहीं किया, दो चक्के पुराने हैं। ओवरऑल बताऊँ, और ये तीन चार सौ रुपये का ये मेट पड़ जाएगा, चार सौ रुपये का, लेकिन बहुत अच्छा दिखता है ये। और यहाँ पे भी ए पी सी बोर्ड डलवाया है मैंने, और यहाँ से नट टाइट करवा दिए हैं ताकि अच्छी तरीके से सामान रखें तो गिरे मत। और ये देखिए इतनी जगह है इसमें, जो कि काफ़ी है जगह, सामान नहीं गिरने वाला इसमें अब। और मैंने यहाँ पे ना ये रिंग लगवा दी है छोटे छोटे, इसमें छेदा करके इधर से ना मैं नट टाइट कर दूंगा जिससे और ये टाइट हो जाएंगे। देखो यहाँ पे लगवाया है एक, यहाँ पे लगवाया है और एक ये, मतलब सब तरफ दो दो, सब तरफ देख सकते हैं। और मैंने ना कम से कम खर्चे में ये काम करवाया, मतलब जहाँ भी मेरे को स्टील बचाना था ना वो सब जगह मैंने बचा ली। जैसे कि मान लो ये लगा है, ये ना चारों तरफ लगना था लेकिन मैंने नहीं लगवाया क्योंकि पैसे ज़्यादा लग रहे थे। तो ये ठेला मेरे को टोटल पच्चीस से छब्बीस हज़ार रुपये के आसपास पड़ गया, इतनी बचत करने के बावजूद भी। और ये लगवाया है मैंने होल, क्योंकि मान लो कोई एंगल वगैरह है ना तो इसमें डाल के अपना तिरपाल बांध सकूँ। एक तो यहाँ पे लगवाया है और एक यहाँ पे लगवाया है, क्योंकि मान लो कहीं गए तो यहाँ पे एक लगा दिया, यहाँ पे लगा दिया, और बारिश वगैरह हो रही है तो ऐसे करके इसको काम चालू हो जाएगा। लेकिन ये ना, ये देखिए यहाँ से हिल रहा है हल्का सा, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से ही मैंने एक टुकड़ा लगवाया, ये एक टुकड़ा लगवाया। अगर मैं इसको पूरा लगवा दूंगा तो इतना स्टील मेरा बच गया, मान लो इतना स्टील यहाँ पे बच गया, उधर भी मैंने टुकड़े ही लगवाए हैं सब तरफ। यहाँ पे भी देखिए टुकड़े लगवाए हैं, लेकिन इस तरफ ना पूरा लगवा दिया है, क्योंकि अगर टुकड़ा लगवाऊँगा तो इस तरफ अच्छा दिखता नहीं। और इसमें रेडियम सा नाम लिखवा दिया जाएगा अब, तो फाइनली कोई दिक्कत नहीं है अब। ये देखिए, और इसमें फ्लेक्स लग जाएगा तो और अच्छा दिखेगा। और इसकी लंबाई दी है मैंने दो फुट के आसपास, मतलब ये छः फुट का है और दो फुट। लेकिन सबसे अच्छी बात है कब्ज़ा लगवा दिया है ना, लो चक्का पंचर है ना, निकाल लो, लो अकेले, कोई दिक्कत नहीं इसमें। और परमानेंट अगर वेल्डिंग करवा के छुड़वा देता तो उसमें दिक्कत होती, ऐसे करके। तो I hope दोस्तों आपको मेरा ठेला पसंद आया होगा। और ये भी, ये चार पाँच साल चला, ऐसा नहीं है। और काउंटर तो मैं इसी को यूज़ करूँगा, लेकिन काफ़ी ना, लेकिन काफ़ी ना हैवी है ये वाला, मतलब बहुत ज़्यादा हैवी था भाई पहले। फाइनली हल्का हो चुका है, तो काफ़ी सहूलियत होगी मेरे को यहाँ से दुकान बस स्टैंड तक ले जाने में। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और I hope आपको ठेला भी पसंद आया होगा। भाई थोड़ी चीप क्वालिटी का बनवाया है मैंने, मतलब ज़्यादा हैवी भी नहीं है, ज़्यादा लो क्वालिटी का भी नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से ना मस्त बना है। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।